हेलो अब्रीवान, वेलकम टो आर शैनल, उमीद कर दे हां, तोड़ी त्यारी बहुत वधिया चल रही होएगी सो जमेकी तुसी जानते हों, मास्टर कैडर इंग्लिश दे पेपर दी डेट अनौन्स हो चुकी है सो फाइनली तोड़ा पेपर 4 सेप्टमबर नो होन जा रहा है सो पेपर डेट दे अकॉर्डिंग ताड़े कोल एक मन्थ है, तुसी अपनी वधिया त्यारी कर सकते हों सो इस वीडियो वीच जैसे कुछ गल्ला डिसकस करांगे जो की बिगनर्स दे लई और जिनना रेजे स्टड़ी स्टार्ट कीती है उनना दे लई हैलफुल होन गिया सो तुसी अपने कॉर्डिंग इन गल्ला नो फॉलो कर सकते हों सो एक टाइम तोड़ेली बहुत ज़्यादा प्रिशियस टाइम है एक एक दिन तोड़ेली प्रिशियस है तुसी इस टाइम नो के में यूटिलाइज कर दे हो सो जिनना भी तुसी शोशल मीडिया ते अक्टिव हो जिथे भी तुसी चैट ग्रूप दे विच चैट कर रहे हो जान तुसी रिल्स देख रहे हो जिथे भी अपना टाइम ख्राब कर रहे हो तुसी इस चीज नो अज ही बंद कर दो यूँकि ता डेकोल एक मंच तो बाद बहुत टाइम है इस चीज जां देखन दे लई सो अपना टाइम बहुत वाइजली तुसी इस नो यूटिलाइज करो क्योंकि अगर एक जॉब ता डे लई ड्रीम जॉब है ता एक ताल जरूर याद रखो कि ए ड्रीम चेड़ा है और मैजिक नाल पूरा नहीं होन वाला एस ड्रीम नो रियालिटी बना अदे लई तानो मेनत करनी पवेगी अपने गोल दे प्रती डेडिकेटड रहना पवेगा तो बहुत ही त्यानल अपना टाइम यूज करो टाइम वेस्ट ना करो और ज्यादा तो ज्यादा स्टडिवल त्यान दोगो तो ट्राइट तो कीप यॉर्सेल्फ मॉटिवेटेड अपने अपनो ज्यादा ज्यादा मॉटिवेट रखने कोशिश करो क्योंकि ये तुसी ही कर सकते हो अगर जिनना तुसी नेगटिव जैट रिड करोंगे इदिनल तानो ही टैंशन होनी है तो इस चीजनो बॉइड करो और ज्यादा तो ज्यादा खुद नो मॉटिवेट रखो क्योंकि तोड़ा फ्यूचर जैड़ा है एक मन्थ ते डिपेंड करते है तुसी अपना टाइम के में यूटिलाइज कर रहे हो चार स्तंबर तोड़ा ड्रीम जॉब है तुसी ओदे लिए सोचना है तुसी किनना टाइम तुसी स्टड़ी करने है किनने टाइम डिविच तुसी राइटर कम्प्लीट करने है और किनने दिना दिविच तुसी अपना स्लेबस कम्प्लीट करने है तुसी अपना एक अक्शन प्लैन बना हो तुसी ओदे इंप्लीमेंट करो सब तो पहला तुसी अपनी self study करनी है जो भी तो अडिकल notes चाहे हो academy notes ने चाहे तुसी किते ने जहां तुसी coaching लई है जहां तुसी self study कर रहे हो जो भी तो अडिकल है इस time ते तुसी पहला उस चीज़नों read करना है तुसी ओधी self study करना है फिर किसे group दे वीच जाके तुसी poll करना है जहां तुसी poll solve करने ने ठीक है यह time भी तुसी अपने coding ही manage करना है अपने time नो effectively use करना है तुसी यह सिर्फ तो अडिकल किनना time available है ठीक है सब दी अपनी strategy होंदी है अपना reading style होंद है अपने coding ही हर कोई sitting दिन्दा है सो ए सिर्फ आपा खुद जान दे हैं किसे अडिकल किनना time है गये ठीक है तो सुसी अपना time खुद manage करना सिखो ठीक है पहला जो तडिकल available है जो तडिकल notes ने पहला उनना नो read करना है क्योंकि paper उनना भी चुई आना है अगर तानू thoroughly ओ सारा याद ही नहीं है तो तुसी पोल के में solve करोंगे फिर तानू confusion नहीं रहेगी सो सब तो पहला अपना time morning उठ दिया morning time अगर तो डिली best है evening time तो डिली best है जो भी time तो डिली best है उस time ते पहला self study नो तुसी अपना time devote करना है जिनना भी time तुसी दे साकते हो चाहे 2 कंटे, 3 कंटे, 4 कंटे जिनना भी time दे रहे हो तुसी सब तो पहला self study important है तुसी सारा दिन online नहीं रहना सारा दिन groups दे विच online नहीं रहना तुसी अगर तन कोई doubt है तुसी अपना जिड़ा भी doubt है तुसी note कर लो और एक time ते तुसी अपना fix कर लो कि इस time ते मैं online होँगा और सारे मैं अपनी doubts पुछ लाँगा जो भी group open होएगा ठीक है अगर तुसी morning time ते अपना doubt पोस्ट कर दिनने हो तुसी अपनी self study important है उसनों पहला time देना है तुसी जो भी तोड़ी distraction है उसनों avoid करो अगर तुसी आज दे दिन दे विच तिन राइटर कर लेने तुसी अगले दिन दी list प्रपियर करके चलो कि कालों में ए तिन राइटर करने है ठीक है और हो दे थी implement करो देन सो study देन आलना तोड़ी health भी important है तो take care of your health and do meditation do walk जो भी तो नूँ सही लग रहे हैं तुसी अपने mind नो relax भी रखो and study भी करो साधे recording जिड़ा study plan है आज दे दिन तो अडिकोल 22 days ने ठीक है तुसी 72 writers complete करने है अगर तुसी ज्यादा writers नहीं कर सकते जो कि beginner है जिने अजे start किता है अगर ज्यादा राइटर नहीं कर सकते एक दिन दे विच ता ओहो एक दिन दे विच तिन राइटर्स कवर कर लो चाहिए पेपर किस लेवल तक आ सकते है तो एक गल होर की इस लिबस दे कॉर्डिंग तानू पता है तोड़ी किस एजडी कट के आ रही है में इस तोड़ा वीक पार्ट केड़ा है पशे गितना करना स्टारट कर दो अगर गयां गयाल कर दिया तोड़ा रिंग्विस्टिक और ग्रेमर दे गयाल कर दिया तो जिनने मिबी बेपर प्रीविपश हो चुके ने हार एक क्वाप पर दोड़ी जांता और grammar नो तुसी side by side cover कर दे जाओ बट जादी कुमान तो दी राइटर सेक्षन ते होनी चाहिए है एंद भी एक कॉमन जी कर ला है कि जैसे एज दे वीच ज़्यादा राइटर्स दितते हो इने तो ओदे विच ज़्यादा कोश्चन होने ने ठीक है देली quizbot revision भी हो रही है और YouTube चैनल है जो इतनो state wise previous paper दे question जो ने ओ परवाइड किते जारे नहीं जिनने भी state wise paper हो चुके हैं ओ कोश्चन असी syllabus according ही पिक कर दिया और तनो परवाइड कर रही है और नाल ही नाल लिटरेटमस टे 1000 MC के ओ सीरिस चाल रही है तुसी ओ भी वाच कार सकते हो डेली ओनलाइन क्लास भी प्रवाइड किती जारी हो दिविच तुसी ओ पार्टी स्पेट करके नाल दी नालो स्चीज नो cover-up कार सकते हो सो बहुत मेंबर्स पुछ रहे सी कि अगर सानू कोई चीज टफ लाग रही है ता सी उसनू के में याद करिए सो हुना पांच जस्टर इंडियन एज दे रिगार्डिंग ही गल करांगे सो इंडियन एज रिगार्डिंग तुसी इन हर एक राइटर दी बायोग्राफी भी करनी ही है सो बर्थियर, डेथियर, बर्थ प्लेस तानू याद होन ठीक है क्योंकि बर्थियर चोभी कोशन आ चुका है और बर्थ प्लेस चोभी होन तुसी कहोंगे कि इनना कुशत से क्यमी याद करिये ता एक तरीका दास देयाता नू सो यह सब याद करन लिए तुसी की करना है एक चार्ट लेलो जां कोई भी प्लेन वाइट शीट लेलो तुसी ओधे उपपर बर्थियर, डेत हीर, बर्थ प्लेस, कॉलम बनाके तुसी राइटर दा नेम मैंशन कारके तुसी कॉलम बनाके सब चीजनो नोट कर लोगह ठीक है पेश्ट करो डबल तेप नाल लगा लो ठीक है और नाल नाल इसचीज नूं रिवाइज करो और इस नोण 4-5 तिन तुझे एमटाइब फालो करो जेड़ी भी लिस्ट तुसी लेके जारे ओता लगा रहे ओता तुसी उननों याद करने देते दो और फिर उस्तों एदे विचो question put करो ठीक है और तुसी उन्दा answer करो कोई भी birth date ठीक है birth year, death year, birthplace पुछो और तुसी उन्दा answer करो इस तरह तुसी किया इस चीजनों बहुत वधियत रिकेनल याद कर सकते हो और जो भी list तुसी prepare करोंगे चाहिए birth year, death year, birthplace जाए full name ने, site academy ward ने, जाँ booker price ने, जाँ कोई titles ने, जो भी list प्रप्यार करोंगे इस से ही टेकनिक दे recording तुसी इसनों बहुत वधियत रिकेना याद कर सकते हो और कुछ members जॉब ते ने कुछ teachers जॉब कर देने तो उनली अगरे चीज केरी करनी मुश्किल है ता ओ अपने फोन दे विची सेव करके राख सकते हो और अपने फोन ते home screen wallpaper लगा लो जिननी बार तुसी फोन देखो इस चीजनों रीड करो एपॉइंट्स रीड करो तुसी इसली याद कर सकते हो तुसी किसे भी एश्टे अप्लाई कर सकते हो जो भी ता नू टफ लग दाए अगर तुसी दो या तिन राइटर रीड कर लेने और शाम नो तुसी ए चीजनों रिवाइज करो कि मैं की कुछ पड़िया है चाहिए ओप्रेक्टर क्यों ना होए जा फिर पब्लिशियर क्यों ना होवे ए तुसी याद करने कोशिश करो एदिनल तोड़े तोड़ी रिविजन होएगी ठीक है एंड जो भी ग्रूप दे विच एड्मिन्स वालों ट्रिक्स प्रवाइड किते हैं जारिय कोई भी पॉइंट है तुसी जाता हो नोट कर लो और जो ट्रिक्स ने तुसी ओ अलग जगाते नोट कर लो और फ्री टाइम दे विच तुसी फ्री टाइम मींस जदो तुसी कम कर रहे हो उदो ओव चीजन रिवाइज करो ठीक है और जदो भी तुसी कोई कोश्चन आल दी नालो तो आनों याद आएगी ठीक है और ताट रोकोश्चन बिलकुल सही होएगा तो एक लास्ट पॉइंट है कुछ मेंबर से वी पुछ रहे हैं कि सम्री नोगे करिए तो अगर तुसी इंडियान एस स्टार्ट किती हो यह ता तो उसी राइटर वाइस जो भी इ अगर तो इस टोरी क्लिया रहना एक बार तुसी रीड कर ली एक बार तुसी कि तो यूटूब तो और स्टोरी सुन लेने हो ता बाद वीच तुसी अपनी स्टोरी बनाओ ठीक है भी तुसी की सुनिया फिर तानों और वह पुल लेंगे और वर्क भी नहीं पुलेगा तो बस एक शॉट समरी तुसी रीड कर लो अपनी एक स्टोरी बना लेनिया तुसी नाल तानों क्रेक्टर्स याद हो जानगे क्रेक्टर्स आपस दे विच रिलेशन किया तानों ओ याद हो जावेगा एक यूटूब ते चैनल भी है स्टरडी लवर ठीक है ओ भी तुसी फॉल लैंक हो गया पेपर डेट अनाउंस हो गया है समझ नहीं आ रहा की करिये तब प्लीज आमें कुछ ना सोचो तुसी जस्ट जो भी स्लेवर्स है उन्हों फॉलो करो जिनना कुछ याद हो सकता है याद करन दी कोशिश करो और एक एक्शन प्लान दे अकॉर्डिंग तुसी चीज नूँ फॉलो करना है सो आज दी वीडियो जी सिर्फ इनना ही मेनत कर दे रो पड़ दे रो हो और अगर कोई डाउट है ता तुसी कॉमेंट बॉक्स वीच पोस्ट कर सकते हूं सो अगर वीडियो पर सांद आई है ता प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंड शियर थैं झाल